यह तर्मक्स मॉबाइल हैकिंग का पार्ट नमबर फोर है हम अलवेड़ी तीन वीडियो बना चुके है अगर आपने वो नहीं देखिए है तो लिक डिस्क्रिप्शन में है पहले जाकर वो देख लीजिए आपको यह वीडियो अच्छी से समझ में आएगा लास्ट वीडियो में हमने sms और call bombing के वारे में सीखा था कि हम किसी भी फोन पर unlimited call messages कैसे send कर सकते हैं और इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कुछ security के बारे में security कुछ इस टाइप की जैसे कि आपका termux open है और termux में को भी जाकर देख सकता है कि आपने कितनी files यह आप install की हुई है और आप कौन कोंसे tool इस्तमल करते हैं और आप क्या क्या करते हैं तो अगर आप इन सब चीजों को secure करना चाहते हैं कि आपके अलावा आपको वी termux यूज़ना कर पाए उस termux में अगर आप एक password के यूज़ना चाहते हैं तो आप ऐसा कर सकते हैं उसके लिए start करते हैं एक intro के साथ तो गाइस जैसे कि आप लोगों बताएं कि सबसे पहले आपको दो कमांड लगाने होते हैं apt update और apt upgrade यह आपको termux जब भी यूज़ करते हैं उससे पहले आपको लगाने ही लगाने ही जिससे कि आपकी जो पहले से installed packages हैं वो फिर से update या अपक्रेट हो जाएं next हम इसके दर get install करेंगे जिनके पास पहले से उनकी कोई दिक्कत नहीं है वाकि आपको जो get install करना है तो कुछ ऐसे होगा आपको लहें आपको package install git enter करेंगे आप तो मेरे पास पहले से installed है अल्रेडी ठीक है अगर आपके पास नहीं तो में installed हो जाएगा no problem तो अब हम चलते है अपने टूल की तरफ टूल को install करने के लिए आपको उसको clone करना होगा clone करने के लिए आप लोग command यूज़ करेंगे git clone git clone clone और यहां पर आप देंगे link link मैंने description में दिया हुआ है अगर आप चाहें तो वहां से भी copy कर सकते हैं या फिर आप यहां देके type किजिए https colon double slash आप लिखेंगे github.com slash for bug slash आप लिखेंगे login लिखने के बाद यह पूरा आपका जो है वो link हो गया है आप इसको enter करेंगे यहां पर जो है login नाम के ट्यूर का kloning होना शुरू हो जाएगा kloning होने में थोड़ा time लेगा यह depend करेगा आपके mobile के performance पर और आपके internet speed पर space login आप जैसे जाएंगे तो उसके अंदर आप लोग पहुँच जाएंगे तो जैसे ही आप LS करेंगे आपको यहां दिखाई देंगे कुछ files इन में से एक file है setup.sh हमको सबसे पहले इसे चलाना है setup.sh चलाने के लिए आपको पता है यह white है पहले से तो इसको executive mode में लाएंगे executive mode में लाने के लिए आपको command लगाने के change mode chmod plus x और लिखना होगा setup.sh आप enter करेंगे तो वो देखेंगे आप दुबार से LS करके देखेंगे तो वो green हो जाएगा green होने का मतलब यह है कि वो file अब executive mode में है और उसको use करने के लिए बिल्कुल ready है use करने के लिए आपको .sh file को use करने के लिए बैश लगाना होते है आप टाइप करेंगे बैश बैश इस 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 पर इस से अटप.sh एंटर करते ही यह setup run हो जाएगा और आप से password मागेगा आप यह को भी password अगतीजिए मैं रहा हूं 1234 repeat password 1234 और एंटर करेंगे और देखिए लिखा आ रहा है यहां पर एक बार इसको exit करके लेखते हैं दुबारे start करेंगे termbox को तो देखिए यह open होने से पहले यहां पर password के requirement कर रहा है यहां कि आपको यह password देना होगा हम यहां password देते हैं 1234 एंटर करेंगे तो यह आपका open हो जाएगा वहां जब password दे रहे होते तो वह देखाई नहीं देता है बस आपको टाइप करना होदा है 1234 और यह open हो गया वर जब भी आप इस termbox को use करेंगे वह सबसे पहले password मंगेगा और आपको यह password देना होगा अगर आप इस password को remove करना चाहते है तो remove करने के लिए आपको वैसे ही अपने इस folder में जाना पड़ेगा login cd space login आप उसमें जाएंगे और यहां को एक file में लेगी uninstall.sh आपको इसको भी executive mode में लाना होगा executive mode में लाने के लिए आपको command ल इसको play करते हैं ओके आप देखेंगे इस बार उसमें password नहीं मंगा है इस वीडियो में सिर्फ इतना ही आप लोग सारी वीडियो को ध्यान से देखिए इसके practice कीजिए क्योंकि अभी बहुत सारा amazing tools हम लोग use करने वाले हैं इस mobile hacking में हम लोग बहुत आगे तक जाने वाले है और इसके बाद हम लोग बहुत जली start करेंगे Linux और हम उस पर hacking करेंगे वेल अगर आपको कुछ भी समझ में नहीं आया या फिर कोई भी problem आ रही है तो आप मुझे comment section पूछ सकते हैं या फिर आप मुझे दिये के number पे WhatsApp करके पूछ सकते हैं कि हाँ यहाँ problem आ रहे हैं मैं आ आप करेंगे हैं इमो